दोस्तो बेल वर्गियों फसल जितने प्रकार की होता है जैसे कि खीरया, कट्थू, लोकी, तुरहिया इस प्रकार की जो बेल वर्गियों फसल होता है तो उसमें सबसे ज़्यादा जो किसानों को परिशान करता है वो होता है डावनी मिल्डियू जियां डावनी मिल्डियू एक बहुत ही खतरनाक विमारी है जो कि इसको बेल वाली फसल में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है उसके साथ-साथ जैसे कि अंगूर की फसल में भी ये सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है तो आज की वीडियो में हम complete information दे देंगे ड्याउनी मिल्लियू के बारे में ज लाकि हमारे बाद में जाके कोई भी नुक्सान ना हो इसके लिए उसके अलबा अगर बायचंस अगर आप लोग का फसल पर ड्याउनी मिल्लियू को फो गया फिर भी हम लोग कौन-कौन सी दवा को छिड़कव करके एक ही बार में आप लोग आसानी से उसको कॉंट्रोल कर स एक बहुत ही खतरना फंगल जनित बीमारी है जो कि यह सोयल बर्न डिजिज भी है यानि कि मिट्टी के अंदर से यह फंगस तेयार होता है और बाद में जाके फसल पर यह एटक करता है लेकिन यह जोस बीमारी है सबसे ज़्यादा बेल बाली फसल में देखने को मिलता है औ जैसे आप लोग उसको एक ही बार में एक दबा को चिरकाव करके कोंट्रोल कर सकते हैं वो आगे जगे आप लोगों को बता रहें उससे पहले जान लेते हैं डाउनी मिल्डियू का लक्षन क्या होता है यानि कि हम लोग कैसे पैचान सकते हैं कि हमारे फसल में डाउनी मिल् और नीचे से ये शुरू होता है, उस पत्तियों में इस तरीके से आप लोगो को धब्य धब्य देखाई देता है, लेकिन आप लोग और एक चीज इसको समाजने के लिए देखना पड़ेगा, कि पत्ति के नीचली सता पे आप लोगो को देखने को मिलेगा, जो उपर का फिल जदा तर आप लोगो का वारिस के मोसम में देखने को मिलता है, या फिर अगर अगर अप लोगो का high temperature हो जआता है, तो उस समय पर downy mildew यो जदा तर देखने को मिलता है, और downy mildew एक इतना खतरनाक भीमारी होता है, अगर आप लोगो इसको साई से नहीं कोन्रोल करते हैं, तो उस समय पर आप लोग को जो सालफर होता है उसको आप लोग को 6 kg परती एकड में आप लोग को खाद के साथ मिला करके जमनी में डाल देना है क्योंकि सालफर आप लोग का फंगास को कॉंट्रोल करने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है तो डाउनी मिल्यू को अगर अप लोग को प्रिवेंटिव तरीके से दावा को चिड़काब करना है ताकि अमारे फसल में डाउनी मिल्यू ना लगे उसके लिए बहुत सारे मार्केट में सोस्ता दावा मिलता है उसको अप लोग को चिड़काब करना है उसके अलबा मेली डीडिव को भी आप लोग ले सकते हैं दो ग्राम फोती लिटर पानी में तो भी आप लोग को डाउन्यू मिल्लिव का प्रोकोफ से ये बचा देगा तो इस तरीके से इस दवा को चिड़कव करने पर आपके फसल में डाउनी मिल्यू का प्रोकोफ हो गाई नहीं लेकिन ये दवा को आप लोगो को गुमा फिरा के 6-7 दिन के अंतरल पे चिड़कव करते रहना चाहिए उसके अलाबा वायचांस ये सब काम करने के बाद भी अगर डाउनी मिल्यू का प्रोकोफ आपके फसल में हो गया तो हम लोग कौन सी दवा को चिड़कव करके उसको कॉंट्रोल कर सकते हैं आप लोग द्यान से सुन लिजी तो सबसे पहला जो फंगी साइड लेना है दोस्तों केब्रियोटोर नाम पे आप लोग को बादर में मिल जाएगा केब्रियोटोर में आप लोग को पायरा क्लोस्ट्रोविन और मेटिराम का कॉंबिनेशन मिलता है उसको आप लोग को 3 ग्राम प्रती 15 लिटर पानी में मिला करके चिलकाव कर देना है जिससे कि आपका डाउनी मिल्डिव को तुरंत ये कंट्रोल कर देगा उसके अलाब दोस्तों टाटर रेलिल्स कमपानी का सार्तक को भी आप लोग ले सकते हैं प्रती 15 लिटर पानी में तो भी आप लोग को ये आसानी तरीके से कंट्रोल कर देता है तो इसमें से दोस्तों अगर आप लोग किसी भी एक दवा को लेते हैं और आप लोग अपने पसल के अंदर डाउनी मिल्डियो को कंट्रोल करने के लिए चिड़काब करते हैं तो बहुत ही सांदार रेजाल देखने को मिल जाता है तो इस वीडियो में डाउनी मिल्डियो के बारे में इतना ही अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर देना है